क्योंकि किसान की इस समय फसल ये कटाई एकदम सिर पर है। संयोग से इस बार वर्षा और कुछ जगह पर ओलावृष्टि भी हुई, उसके कारण से भले 10 दिन देरी से फसल कटेगी, लेकिन हमारा जो इस समय का जो पीरियड है इसमें और भी कठिनाइयाँ आने वाली हैं। इस समय का हमको दोबारा से सोच समझ करके इसको दोबारा से इसका विचार करना पड़ेगा कि हमारी कटाई समय पर हो जाए, अनाज समय पर निकल जाए। लेकिन जहाँ तक विषय प्रोक्योरमेंट का है, मंडियों के अंदर प्रोक्योरमेंट करना भी एक बहुत बड़ी जटिल समस्या बनी हुई है, क्योंकि मजदूर यहाँ नहीं है और सब लोग इकट्ठे होकर के यदि मंडी में आते हैं तो हमारा जो सोशल डिस्टेंसिंग का, आपस में दूरी पर रहने का जो विषय है वो भी उसमें भंग होता है। तो इस बार हमने ये विचार किया है कि कुछ ना कुछ इसमें रास्ता निकालेंगे, थोड़ा स्टैगर करेंगे, थोड़ा उस प्रोक्योरमेंट का जो काम है इसको अलग-अलग फेजेस में करेंगे। जो बड़े किसान हैं उनसे मैं निवेदन करूंगा इसमें हमारा सहयोग अवश्य आप दें, क्योंकि उसमें जो बड़ा विषय आएगा कि इस प्रोक्योरमेंट को हम 15 अप्रैल से जो शुरू कर रहे हैं सरसों की और 20 अप्रैल से शुरू कर रहे हैं गेहूं की प्रोक्योरमेंट, तो ये एक साथ नहीं हो पाएगी। इसको 30 अप्रैल तक हमको ले जाना पड़ेगा। लगभग 2.5 महीने का ये समय, जो पहले लगभग 1 महीने में प्रोक्योरमेंट होती थी, इस बार हम विचार कर रहे हैं कि थोड़े-थोड़ी मात्रा में लाया जाए और तीस अप्रैल, 30 जून तक ये जो प्रोक्योरमेंट है ये 2.5 महीने तक इसका समय लगेगा। हमारी डिपार्टमेंट के पास सब किसानों की कितनी फसल है, कितने एकड़ का उन्होंने फसल बोई है, अर्थात सरसों और गेहूं, उसका सारा रिकॉर्ड है। हम उनको दिनों के बारे में बताएंगे कि किस दिन किसको लेके आना है। इसके लिए हमें कठिनाई रहेगी कि आखिर उस अनाज को हम स्टोरेज कैसे करें। उसको आपको प्रबंध कराया जाएगा कि उसके लिए बोरियां, इसकी व्यवस्था करा दी जाएगी ताकि बोरी में भरवा करके और उसको सुखा करके, क्योंकि मॉइस्चर का यदि अनाज उसमें भरा जाएगा तो निश्चित रूप से बहुत जल्दी वो खराब हो सकता है। तो जितनी मॉइस्चर उसमें अलाउड है, जितनी निश्चित की गई है सरसों अथवा गेहूं में, उतनी मॉइस्चर के लिए हमको उसको सुखाना भी होगा। सुखा करके बोरियां भर के जहां स्टोर कर सकते हैं, अपने घर में कर सकते हैं अथवा कोई भी, अ, मंडी के अंदर कोई स्थान मिलेगा उसमें कर सकते हैं। कुछ शेड्स मिलेंगे, चाहे वो डिपार्टमेंट के होंगे, चाहे सार्वजनिक होंगे, संस्थाओं के होंगे, उन शेड्स में आपको जगह दिलाई जाएगी ताकि हम अपनी बोरियां भर करके वहां रख सकें और उसको समय पर जब आपको बताया जाए उस समय उसको जा करके मंडी में बिक्री कर सके, ताकि स्मूथनेस और एक सहज तरीके से ये सारी प्रोक्योरमेंट हो सके। और मैं अपील करता हूं सब किसानों से, छोटे हों या बड़े, उन सबको जब कहा जाए तभी मंडी में लेके आए। बड़े किसान खास करके थोड़ा देरी से आएंगे, उनके फिर भी सहन करने की थोड़ी शक्ति होती है, इसको हम करेंगे। जैसा मैंने बताया कि बैंकों का जो पैसा है वो भी जो 15 अप्रैल तक दिया जाता था, वो 15 अप्रैल की बजाय इस बार उसको बैंकों ने हमें एक सहूलत दी है कि हम 30 जून तक उस पैसे को जमा करा सकते हैं। 30 जून तक का जो भी ब्याज लगेगा, उस ब्याज की जैसे भरपाई केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार मिलकर करते थे, सात परसेंट की भरपाई इस बार वो सारी जो सरकार करेगी उसको 30 जून तक का ब्याज वो सरकार ही देगी, आपको उसकी चिंता नहीं करनी है। तो इस निवेदन को मैं बार बार इसलिए कर रहा हूं कि एक बड़ा विषय ग्रामीण क्षेत्र का वो ये आएगा। आ, इसी प्रकार से आ, जो किसान की कटाई के लिए, किसान की कटाई के लिए मनरेगा के लेबर्स, इसके लिए भी हमने केंद्र को पत्र लिखा है कि वो लोग हमारी सहयोगी बन जाएं और मनरेगा के अंतर्गत हमारे किसान की कटाई का काम, क्योंकि जो फसल गिर गई है ओले के कारण से, वर्षा के कारण से, उसकी कटाई हाथ से ही करनी पड़ेगी। हाथ से कटाई करने के लिए या तो मजदूर चाहिए, और मैं तो परिवार के सब लोगों को, हमारे परिवार के लोग जो आज से 20 साल पहले तो हाथ से कटाई करते थे, आज वो कटाई करना भूले हैं, लेकिन क्योंकि इस बार विशेष परिस्थिति है, आपत्ति काल है, कहा जाता है कि आपत्ति काल में कोई मर्यादा नहीं होती, आपत्ति काले मर्यादा नास्ति, तो ऐसी बिना मर्यादा मर्यादा को तोड़ करके भी अपने घर परिवार के लिए काम यदि करना है, स्वयं को भी मजदूर बन करके दराती उठा करके और हमको खेत में जाके काम करना पड़ेगा, तो हमको संकोच नहीं करना है, क्योंकि खेत अपना, खेती अपनी, अनाज अपना, साधन अपना, तो हमके अपने काम में किसी प्रकार का संकोच नहीं करना चाहिए। इस काम को भी हम करें, मजदूर से कराएं, लेकिन इस बार के इस संकट को हम लोग मिल करके हल करेंगे। तो इसलिए हमने मनरेगा के लोगों को भी इस सारे सिस्टम में साथ में लगाया है। पत्र लिखा है प्रधानमंत्री जी को कि अगर मनरेगा के लोगों को कृषि में कटाई के काम में उपयोग करेंगे तो ऐसे जो मजदूर हैं उनको भी लाभ होगा और किसान को भी लाभ होगा। मुझे आशा है कि बहुत जल्दी इसकी स्वीकृति ये हमको मिल जाएगी। किसान कल्याण के नाते से बहुत योजनाएं अन्य भी बनाई गई हैं। जैसे हमने विचार किया कि सब्जियां हैं, किसान जो सब्जी बोता है उस सब्जी की बिक्री के लिए भी हमने शहरों के अंदर एफ पी ओज बनाए हैं, ताकि किसान उन एफ पी ओज पर जाकर के अपनी सब्जी या सब्जी मंडी में बेचेगा तो उसको उसका पूरा ये लाभ ये मिलेगा। जहाँ तक दूध की बिक्री का सवाल है, ये शिकायत मिली है हमको कि जो सरकारी एजेंसियां हैं उन्होंने दूध खरीदने में कुछ या तो उनकी मजबूरी कहें या उनके यहाँ भी लेबर की कमी हुई या उनकी सप्लाई की कमी हुई, तो ये कमी भी हमको दिखाई दी है। हमने कल ही ऐसी सब सरकारी एजेंसियों को जो दूध को खरीदती थी।